हेलो स्टुडेंट्स वेलकम तो अधर 247 तो मेरे सभी प्यारे बच्चे कैसे हैं आप लोग मैं आज चुकी हूं आपके सामने आपकी होस्ट एन दोज अश्मिदा एक इंफरमेटिव वीडियो लेकर आप लोगों के सामने तो बच्चो जैसे कि अभी आपको पता है कि रिसे गया तो बहुत से बच्चों ना मुझ rubber करके मेल करके Sabos बखों मुझा बहुत बखों बहुत अचा है तो बाच्व आज हम यह जानेंगे कि सेदस्कूर किया है पूरत झोदेल एनलाइस किया है वह है बच्चों उसके बहाफ पे आज में आपको बताउंगी कि सबसे पहली बात बचो top 5 universities कौन कौन से जिसमें आप अपना admission दे सकते हैं और अपने सपने को सागार कर सकते हैं, ठीक है, आप हम देखेंगे कि क्या हमारी cut-off रहे कि specially हमारी cut-off क्या रहेगी, जिसने हमें अच्छा सा admission मिल जाए, अच्छी universities में पढ़ने का मौका मिल जाए तो बचो यह सब हम देखेंगे आज इसी वीडियो में, अगर आपको इंतिजार था इसी वीडियो का, तो यह वीडियो specially आप लोगों के लिए ही है, और मैं अश्मिता आप लोगों के लिए specially यह वीडियो लेकर आई हूँ, तो सबसे पहली बात बचो आप यह वीडियो को उस बचो को बताना है कि उसका कितना स्कोर था, आप बचो कम्ट्यूटर साइंस के लिए आपके लिए मैं बताती हूँ कि टॉफ फाइव यूनिवर्सिटी इस कौन कौन सी है, यहां पर आप जाके एडिशन ले सकते हो, अपना सपने को कर सकते हो, साकार, आप लोगों ने इतनी पढ़ाई करी, इतनी मेहनत करी बच्चों, तो वो किसलिए, कुछ न कुछ आपका एम होगा, जो आपको एचीव करना है, तो वो टाइम बस आ चुका है, आपने एक्जाम दे दिया, आपकी बच्चों फटा फट से आपका रिजल्ट भी आने वाला है, तो बच्चो आपका यूनिवर्सेटी इस ओफ डैली, जिसको हम बोलते हैं, ठीक है, डी यू में जाहतं किसे ये बच्चों अपना सपने को साकार कर सकते हैं, आइए फटा फट दिल्ली में ही, अपने सपने को साकार कर सकते हो, आप दूसरे बच्चों आता है, आपका जवाला रहरू जे एन यू, क्या है जे एन यू, यहाँ पर भी आप बच्चों एडबिशन ले सकते हो, आपके उपर ही डिपेंड है, आपकी कट ओफ के उपर ही डिपेंड रहेंगी सारी चीज़ है, अब आएगे बी एच यू, बनारस हिंदू यूनिवर्सेटी, बच्चों देख रहे पॉंडिचरी यूनिवर्सेटी, देख रहे हैं बच्चों, एक्तम देख के दिल खुश हो रहा होगा, मुझे पता है, देख के आपके लग रहा होगा कि भा, आप ये स्मेर आइडविशन हो जा, पटापट मैं कल से पढ़ने चले जाओ, है ना बच्चों, तो बिलकुल आपका होगा सपना साकार, टेंचर लेने के कोई भी बात नहीं है, अब दूसरी बात आती है, हमारी सेंटल यूनिवर्सेटी ओफ कैरला यूनिवर्सेटी, अब बच्चों, ये आपकी क्या है, कैरला की यूनिवर्सेटी है, बच्चों, ये टो फाइव आपको मैंने यू में जाके अच्छे अच्छी युनिवर्सिटीज में जाके पड़ू नाम कराऊं नाम कमाऊं और अपने पैरेंट्स का भी नाम गर्व से उच्छा करूं तो यह सारी चीज़ आपकी ख्वयश होंगी तो बच्चो बिल्खुल आपका एडविशन इसमें होगा तैंचन लेने को जा को देखो बच्चो अब यह बात यहां पर यह हुई देखो बच्छो कि आपका जो एक्जाम खाना काफी एजी और मॉड़ेट था काफी इजी और क्या था मॉड़े था तो मोस्ती बच्चों की था बच्छों मोस्ती बच्छों का 150 से 170 के बीच में आया है मैंने गया है 160 से 170 के बीच में गया है तो बच्चो जो आपकी कट-off है जो आपकी बच्चो कट-off की बात आएगी तो बच्चो कट-off जो होगे आपकी 70 से 75 के बीच में बनेगी तो आपको ज्यादा टेंशन लेने की कोई बात नहीं है तो आपका बहुत भड़िया बच्चो स्कोर जाएगा तो फटा फट से आप लोग क्या करिए अगर आपका इतना बन रहा है और बच्चों आपको लग रहा है कि आपके इतने परसंटेज आएंगे तो बच्चों आख बंद करके आप बस सो जाईए और अपनी युनिविसेटीज में एडिशा लेने के लिए सपने सजा क्योंकि आपका वो टाइम बस आने ही वाला है क्या है बस आने ही वाला है तो बहुत जल्दी बच्चों आपका रिजर्ट निकलने वाला है तो फटा फट आप विल्कुल रेडी हो जाईए क्योंकि सेफ स्कोर बच्चों आपका इतना ही रहेगा 70 से 75 के बीच में रहेगा तो विल्कुल भी टैंशन लेने की आप लोगों को ज़रूरत नहीं है। तो बच्चों इसी तरीके से और भी इंफोर्मेटिव वीडियो में आप लोगों के सामने लेके आती रहूंगी। तो मेरे साथ बने रही हैं बच्चों, थैंक यू, सो मज, मिलते हैं। और बच्चों मेरे तरब से आप सभी को, God bless you कि सभी को अपना मन चाहाँ यूनिवरसिटी मिल जाया और आपका सपना साकार हो बहुत जल्दी। थैंक यू, बच्चों.